हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वैकेंसी अपडेट की वीडियो में। तो रिसेंटली वैकेंसी निकली है NIT Rourkela से। यहाँ पर वैकेंसी अलग अलग कैटेगरी में निकली है, लेकिन हम सिर्फ बात करने वाले हैं उन्हीं वैकेंसी के बारे में जिसमें आईटीआई और पॉलिटेक अप्लाई कर सकते हैं। तो आईटीआई और डिप्लोमा वालों के लिए जो पोस्ट है उसका नाम सीनियर टेक्नीशियन और टेक्नीशियन है। सीनियर टेक्नीशियन की जो पोस्ट है इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी बारह है, जिसमें से सात जनरल यूआर के लिए, एक ईडब्ल्यूएस के लिए, तीन ओबीसी के लिए और एक एससी के लिए रिजर्व है। वहीं जो टेक्नीशियन वाली पोस्ट है इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी 29 है, जिसमें से ग्यारह जनरल यूआर के लिए है, चार इसमें ईडब्ल्यूएस के लिए, ओबीसी के लिए नौ वैकेंसी है और एसटी के लिए दो और एससी के लिए तीन वैकेंसी हैं। यानी अगर टोटल देखें तो उनतीस प्लस अगर बारह कर दें तो लगभग इकतालीस वैकेंसी पर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में। तो सबसे पहले अगर बात करें सीनियर टेक्नीशियन की, तो इसमें जो सैलरी है वो पे लेवल फोर के अकॉर्डिंग मिनिमम आपको पच्चीस हज़ार मिलने वाले हैं और एज लिमिट थर्टी थ्री ईयर है, जो हो सकता है एज ए रिजर्वेशन छूट भी हो। इसमें जो क्वालिफिकेशन है उसमें बहुत सारे ऑप्शन मिले हैं। सबसे पहले अगर आपके पास प्लस टू है साइंस से तो आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बस कंडीशन है कि आपके ट्वेल्थ में लगभग सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। इसके अलावा अगर आपने प्लस टू की हुई है और प्लस टू में आपके मिनिमम पचास परसेंट मार्क्स है और आपके पास लगभग एक साल का आईटीआई का डिप्लोमा है तो तब भी आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने टेंथ की है और टेंथ में आपके मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और साथ में दो ईयर का आपके पास आईटीआई का डिप्लोमा होना चाहिए तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ अगर आपने पॉलिटेक की हुई है तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। बात करते हैं टेक्नीशियन वाली पोस्ट की, तो सबसे पहले तो यहाँ पर पे लेवल थ्री के अकॉर्डिंग आपको मिनिमम इक्कीस हज़ार रुपया सैलरी मिलेगी और साथ में यहाँ पर age limit comparison to senior technician कम है। यहाँ पर एज लिमिट जो है वो सताईस साल है और ये जनरल के लिए है, अदर कैटेगरी के लिए रिजर्वेशन होता है जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। और उसके बाद जो क्वालिफिकेशन है वे सीनियर टेक्नीशियन के जैसे ही है, जैसे कि आपने अगर प्लस टू की है साइंस से और आपके पास सिक्सटी परसेंट मार्क्स हैं तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपने प्लस टू की है और आपके मिनिमम पचास परसेंट मार्क्स हैं और एक साल का डिप्लोमा है आईटीआई का तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा अगर आपने टेंथ की हुई है सिक्सटी परसेंट मार्क्स और दो साल का आईटीआई का डिप्लोमा है तो भी फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा अगर आपने पॉलिटेक की हुई है, तीन साल की होती है पॉलिटेक, तो, तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। एप्लीकेशन फ़ीस की अगर बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए एप्लीकेशन फ़ीस एक हज़ार रुपया है। वहीं E W S, S T, S C जितनी भी कैटेगरी है, पी डब्ल्यू डी, इनके लिए जो फीस रखी गई है वो केवल पाँच सौ रुपये रखी गई है।
फॉर्म जो होंगे वो ऑनलाइन भरे जाएंगे और सतारह दिसंबर से फॉर्म ऑनलाइन भरने शुरू हो गए हैं और इसकी जो लास्ट डेट है 16 जनवरी 2023 तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ये जो वेबसाइट है इस पर जाकर आप ऑनलाइन फॉर्म भरवा सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसमें दो टेस्ट होंगे, एक आपका स्किल टेस्ट होगा, दूसरा ट्रेड टेस्ट होगा। और इसमें जो सेंटर रहेंगे आपके ये राउरकेला, भुवनेश्वर, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता रहने वाले हैं। यहाँ पे आप अपने एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो ये थी कंप्लीट जानकारी। I hope आपको ये समझ आई होगी और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को आप लाइक कर दें और अगर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसका लिंक भी आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसे डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं।